बच्चों, आप सभी को नमस्ते। आज हम पढ़ेंगे कक्षा सातवीं की पुस्तक, सामाजिक की पुस्तक, samajik evam rajnitik Jeevan का पाठ चार, मुगल साम्राज्य। जहांगीर की माँ कहाँ की राजकुमारी थी? कछुआ। कछुआ की राजकुमारी थी। शाहजहां की माँ कैस शाहजहां की माँ कहाँ की राजकुमारी थी? राठौड़ की। वह किसकी पुत्री थी? जोधपुर के राज राजपूत शासक की। अकबर का शासन कब था? 1605 ईस्वी में शुरू हुआ अकबर का शासन। शाहजहां ने कब तक शासन किया? 1627 से 1658 तक। पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई? 1526 ईस्वी में। पानीपत की दूसरी लड़ाई कब हुई? 1527 में। पानीपत की दूसरी लड़ाई बच्चों गलत है, 1556 में। 1556 में। पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई? 1761 में। जहांगीर ने कब तक शासन किया? 1605 से 1627 तक। नहीं बच्चों, ये तो नहीं है, ये कंफ्यूज है, ये तो अकबर ने किया था। 1605 से 1627 से अकबर ने शासन किया। बाबर ने कब तक शासन किया? 1526 से 1530 ईस्वी तक। अगला प्रश्न है, अकबर ने कब तक शासन किया? 1526 से 1605 ईस्वी तक। अकबर किस आयु किस आयु में सम्राट बना? 13 वर्ष की आयु में सम्राट बना। औरंगजेब ने कब तक शासन किया? सोलह से 1707 ईस्वी तक। हुमायूं ने कब तक शासन किया? 1530 से 1540 एवं 1555 से छप्पन। बीच में ये चला गया था एक शक्तिशाली राजा शेरशाह सूरी से युद्ध करके यहाँ से भगा दिया था। अकबर के राजस्व मंत्री कौन थे? टोडरमल। यह किस कितने साल तक रहे? 10 साल तक। किस शताब्दी के युद्ध में गोलाबारी का प्रयोग हुआ? 16वीं शताब्दी में। अगला प्रश्न है, सही मिलान कीजिए। मनसब, मनसब होता है बच्चों पद। मंगोल, मंगोल होता है उज्बेक। सिसोदिया राजपूत मेवाड़ में। राठौड़ राजपूत मारवाड़ में। नूरजहां जहांगीर की पत्नी थी। सूबेदार गवर्नर। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान भरो।
खलिस्तान अकबर के सौतेले भाई मिर्जा हाकिम के राज्य की राजधानी थी काबुल। दक्कन की पाँचों सल्तनत बरार, खानदेश, अहमद, खलिस्तान और खलिस्तान थी। बीजापुर और गोलकुंडा। यदि सात एक जात एक मनसबदार के पद तथा वेतन का होता था तो सवार उसके खलिस्तान को दिखता था। सैन्य उत्तरदायित्व, उत्तराधिकारी या उत्तरदायित्व। अगला प्रश्न है, मुगलों ने खुद को मंगोल की अपेक्षा तैमूर के वंश होने पर क्यों बल दिया? मुगलों ने खुद को मंगोल की अपेक्षा तैमूर के वंश होने पर बल दिया। यानी कि मुगल दो वंश के थे, माँ मंगोल की थी और पिता तैमूर का, क्योंकि चंगेज खान ने अनेक नरसंहारों को अंजाम दिया था, अतः उससे उनकी कुट स्मृतियाँ जुड़ी हुई थी। परंतु तैमूर परंतु तैमूर का वंशज कहलाने पर मुगल गर्व का अनुभव करते थे, क्योंकि इनके महान पूर्वजों ने तेरह सौ अट्ठानवे में दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। अगला प्रश्न है, मुगल प्रशासन में जागीरदार की क्या भूमिका थी? उत्तर है, मुगल प्रशासन में जागीरदार की भूमिका मुगल की आय का प्रमुख स्रोत उपज से मिलने वाला कर था। यह कर वह किसानों से या स्थानीय सरदारों से वसूल करते थे। इन सभी कार्यों के लिए मध्यस्थता करने वालों को जमींदार कहा जाता था। अगला प्रश्न है, मुगल साम्राज्य की अर्थव्यवस्था के लिए कृषक अनिवार्य थे, क्यों? मुगल साम्राज्य की अर्थव्यवस्था के लिए कृषक अनिवार्य थे क्योंकि नंबर एक, प्रजा का पेट भरने के लिए कृषि कृषकों द्वारा ही की जाती थी। नंबर दो, इन्हीं से मिलने वाले कर से सैनिकों को वेतन दिया जाता था। नंबर तीन, इनके कृषि उत्पादों से ही उद्योगों के लिए कच्चा माल मिलता था। अगला प्रश्न है, बाबर के सैन्य अभियान और प्रमुख राजनीतिक घटनाओं का वर्णन कीजिए। बाबर ने बारह वर्ष की आयु में फरगना राज्य का उत्तराधिकारी के रूप में प्राप्त कर लिया था। मंगोलों के आक्रमण के कारण उसे अपना शासन छोड़ना पड़ा। 1526 में पानीपत के मैदान में इब्राहिम लोदी को हराया। 1527 में खानवा की लड़ाई में राणा सांगा को हराया। 1528 में चंदेरी शासकों को हराया।
अगला प्रश्न है, जहांगीर और शाहजहां के शासन के दो प्रमुख दोष बताइए। जहांगीर और शाहजहां के शासनकाल के दो प्रशासनिक दोष इस प्रकार हैं। सरकारी अफसरों द्वारा रिश्वत ली जाती थी। नंबर दो, कर न चुकाने वाले किसानों को दंड दिया जाता था। अगला प्रश्न है, औरंगजेब कौन था? औरंगजेब अंतिम शक्तिशाली मुगल बादशाह था जिसने सोलह सौ अट्ठावन से 1707 तक भारत पर शासन किया। अगला प्रश्न है, मुगल सम्राटों के नाम क्रमानुसार लिखो। बाबर ने राज किया बच्चों 1526 से 1530 ईस्वी में। इसने सबसे पहले पानीपत की पहली लड़ाई लड़ी जिसमें लोधी वंश की नींव डाली। नंबर दो, हुमायूं, बाबर का पुत्र 1530 से 1540 तक शासन किया। इसके बीच में शेरशाह सूरी ने इसको भगा दिया। फिर उसके चार साल बाद हुमायूं वापस आया और इसने पंद्रह से पंद्रह तक फिर राज किया। फिर इसके बाद हुमायूं का पुत्र अकबर पंद्रह से 1605 ईस्वी तक शासन किया। अकबर का पुत्र जहांगीर 1605 से सोलह तक शासन किया। जहांगीर का पुत्र शाहजहां ने सोलह से सोलह तक शासन किया। उसके बाद शाहजहां के पुत्र औरंगजेब ने सोलह से 1707 तक शासन किया। इसके बाद औरंगजेब के उत्तराधिकारी कमज़ोर होते चले गए। मुगल राज्य के अधीन आने वाले केंद्रीय प्रांत कौन कौन से थे? आगरा, अजमेर, अहमदनगर, कश्मीर, कंधार, गुजरात, गोलकुंडा, दिल्ली, बंगाल, लाहौर, बीजापुर, मेवाड़। अगला प्रश्न है, अकबरनामा किसने लिखी? अबुल फजल ने। 1526 ईस्वी में बाबर ने किसको हराया? इब्राहिम लोधी ने, लोधी को। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना मुख्यालय कब स्थापित किया? सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में। तैमूर की मृत्यु कब हुई? चौदह सौ चार ईस्वी में। आखिरी मुगल बादशाह कौन था? बहादुर शाह जफर। आखिरी हिंदू शासक कौन था? हेमू। मुगल कौन थे? मुगल दो महान शासक वंशों के वंशज थे। जागीर किसे कहते हैं? मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में पाते थे, जिन्हें जागीर कहते हैं। मेवाड़ के सिसोदिया वंश के किस शासक ने मुगलों की सेवा स्वीकार की? अमर सिंह ने। अगला प्रश्न है, जहांगीर की पत्नी का क्या नाम था? नूरजहां। आंदोलन आटोमन नौसेना का पुत्र गठन किसने किया? पुनर्गठन। आटोमन नौसेना का पुनर्गठन किसने किया? पुनः मानी फिर गठन किसने किया? सुल्तान सुलेमान ने। सत्रहवीं सदी के अंतिम वर्षों में कौन सा वर्ग अत्यधिक शक्तिशाली होगा हुआ? कुलीन वर्ग।
अगला प्रश्न है बच्चों, सुलह ए कुल की नीति किसने अपनाई? अकबर ने। अल कानूनी था। विधि निर्माता की उपाधि किसे दी गई? अल कानूनी सुल्तान सुलेमान को। आटोमान तुर्की का कौन सा सुल्तान अकबर का समकालीन था? सुल्तान सुलेमान। बैरम खां कौन था? अकबर ने उसे किस पद, कब पद से हटाया? बैरम खां अकबर का संरक्षक था। अकबर ने उसे 1560 में पद से हटाया। महाभारत का फारसी अनुवाद किसने किया? रज़मनामा ने। टोडरमल कौन था? अकबर का राजस्व मंत्री। बच्चों, ये पाठ हमारा पूरा हुआ। आशा है आपको समझ में आया होगा। बार बार पढ़ें। धन्यवाद।